जब आप पीरियड्स में होते हैं तो चिड़चिड़ाहट और दर्द को किस तरह से डील करें? क्या उसके लिए कुछ दवाइयाँ ली जा सकती हैं?
हम्म। हाँ, जो पीरियड में दर्द होता है, मेंस्ट्रुअल पेन जिसको कहते हैं, ये नॉर्मल साइकिल का पार्ट है, जिसको हम डिसमेनोरिया भी कहते हैं।
हम्म। हम्म।
और ये दो तरह का होता है। एक तो है कि नॉर्मली पेन होगा और वो चला जाएगा, और ये अ, क्योंकि जिस अ, जिस महिला के अ, जो साइकिल है, मेंस्ट्रुअल साइकिल, उसमें जब अंडा रिलीज़ होता है तब भी हल्का दर्द होता है और इस समय भी दर्द होता है। कुछ लोगों के अंडा सही से नहीं बनता, उन महिलाओं को कभी पीरियड में पेन नहीं होगा।
नहीं होता है।
पर लेकिन जिनको सीवियर पेन है, और तो पेन को हम कैटेगराइज करते हैं कि माइल्ड है, मॉडरेट है कि सीवियर है।
हम्म।
अगर बहुत ही कम पेन है तो वो घर घरेलू जो भी मेजर है उससे आराम मिल जाता है।
हम्म।
कई लोग गर्म पानी की थैली लगाते हैं, उससे आराम मिल जाता है।
मिल जाएगा।
कोई उल्टा लेट जाता है, उससे मिल जाता है।
हम्म।
या आप ठंडे पानी की पट्टी लगा लो, बर्फ़ के पानी में टॉवल को निचोड़ के, तो उससे भी आराम मिलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर <clears throat> उस समय में अगर ये सब मेजर्स काम नहीं करते तब हमें दवा की आवश्यकता है, जिसको हम कहते हैं मॉडरेट टू सीवियर पेन।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ लोगों में इतना सीवियर पेन है कि दवा भी काम नहीं करती, वो लोग हमारे पास दिखाने आते हैं।
हम्म।
तो उसके लिए बहुत से कारण हैं।
हम्म।
किसी के यूट्रस में रसोली है, किसी को एंडोमेट्रियोसिस नाम की कंडीशन है, किसी के चॉकलेट सिस्ट है या ओवरी में सिस्ट है।
हम्म।
तो हमें वो देखना पड़ता है कि किस एज में किसको क्या प्रॉब्लम है और दर्द का क्या कारण है। लेकिन अगर एक गोली खा के अगर आपका पूरा महीना सही निकलता है या दो गोली भी खानी पड़े, जो कि नॉन स्टेरॉयडल दवा आती है एंटी इन्फ्लेमेटरी, अगर वो खा के आराम मिलता है तो उससे कोई नुकसान नहीं है, वो ली जा सकती है, वो सेफ है।
हम्म। तो आप दर्द के लिए दवाई ले सकते हैं।
हाँ।
ठीक।